Hello my dear students, welcome to DJ Nath creation. So आज हम करने वाले हैं एक्सरसाइज 6.2 का नंबर 3। सो, बिना टाइम वेस्ट के जल्दी से शुरू करते हैं। तो ये वाला करने से पहले, क्योंकि हम ऑलरेडी नंबर 2 किए हैं, सो एक्सरसाइज 6.2 का नंबर 3 यहाँ पर add without using number line बोला गया है, तो हम नंबर लाइन का इस्तेमाल यहाँ पर नहीं करने वाले हैं। सो, उसके लिए हमें पहले से कुछ चीज़ों को याद रखना है बच्चों। देखो 4 पॉइंट्स बोल सकते हो जिसे तुम्हें याद रखना है। ये वाला first point, okay see, first point is if both are plus then हमें क्या करना है, प्लस। ओके, ये चार चीज़ याद रखो, उसका यूटिलाइज कैसे होगा मैं फिर बताऊंगा। Second point, if anything is, if one number is plus another is minus then result क्या होगा, माइनस में होगा। थर्ड थिंग, अगर एक माइनस और एक प्लस है तब भी क्या होगा, माइनस। एंड फोर्थ, अगर दोनों ही सब्सट्रैक्शन में है तो क्या होगा, एडिशन होगा। ओके, तो ये चार पॉइंट्स को याद में रखना है एंड यूटिलाइज करना है। देखो कैसे। सो नंबर 1 क्या बोला गया है, 11। तो देखो नंबर 1 क्या बोला गया है, 11 प्लस माइनस 7। तो ये 11 के आगे कोई भी सिंबल नहीं है, मतलब क्या है, ये एक पॉजिटिव नंबर है, प्लस 11 है, तो ये वाला एक प्लस 11 है। तो यहाँ पर देखो क्या बोला गया है, यहाँ प्लस माइनस 7। ओके, तो यहाँ पर हमें मेन चीज़ देखना है। देखो तो यहाँ पर प्लस और माइनस दिया है, तो मैं जस्ट अब भी दिखाया था, चार पॉइंट में बताया था कि ये चार को याद रखना है। तो प्लस माइनस होने से क्या हो जाएगा, प्लस माइनस माइनस। सो हम कर देंगे minus eleven minus seven, seven eight nine ten one eleven, तो कितना आ गया, 4। फिर थर्ड चीज़ जो तुम्हें ध्यान रखना है कि 11 एंड 7 दोनों में से बड़ा नंबर कौन सा है। तो जो बड़ा नंबर है वो है कौन सा, हम लोग का 11। सो 11 का सिंबल क्या था, पॉजिटिव था या नेगेटिव था, तो पॉजिटिव था, तो ये वाला पॉजिटिव 4 ही रहेगा। अगर बड़ा नंबर नेगेटिव में होता है तो फिर उसका नेगेटिव साइन हम डालेंगे। ओके, आगे आगे और एक नंबर हम सॉल्व करते हैं जिससे तुम्हें अच्छी तरह से और पता चल जाएगा। नेक्स्ट नंबर 2 क्या बोला गया है, देखो बच्चों, माइनस थर्टीन प्लस प्लस एटीन। तो देखो ये प्लस प्लस क्या हो जाएगा, प्लस, तो माइनस थर्टीन प्लस एटीन, तो मैं क्या बोला था, माइनस प्लस क्या हो जाएगा, माइनस, माइनस प्लस क्या हो जाएगा, माइनस। तो 13 से 18 जाने से कितना, फाइव। सो एटीन से अगर हम लोग का थर्टीन चले गया तो कितना आ गया? फाइव। ओके, अभी देखना है थर्टीन एंड एटीन में बड़ा नंबर कौन सा है। आई होप you understood कि समझ पा रहे हो कि यहाँ पर जो बड़ा नंबर है वो है एटीन। तो फिर बड़ा डिजिट के आगे कौन सा सिंबल है? प्लस। तो फिर ये आंसर में कौन सा सिंबल होगा बताओ, समझ पा रहे हो कौन सा सिंबल होगा? ऑब्वियसली प्लस फाइव होगा। ओके, नेक्स्ट थर्ड नंबर क्या बोला गया है? Minus ten plus plus nineteen. Okay, तो यहाँ पर दोनों ही प्लस में है तो प्लस का प्लस हो गया minus ten plus nineteen. Minus plus क्या हो जाएगा? माइनस प्लस माइनस, तो नाइनटीन से टेन जाने से नाइन, बड़ा डिजिट के सामने प्लस है, that's why ये वाला प्लस नाइन ही रहेगा। Okay, next minus two fifty plus plus one fifty. Okay, अगर हम देखेंगे ये प्लस प्लस क्या हो जाएगा? प्लस हो जाएगा, minus two fifty plus one fifty. Okay, तो दोनों को माइनस प्लस क्या हो जाएगा? ये वाला माइनस में है, ये वाला प्लस में है, माइनस प्लस माइनस, तो टू फिफ्टी से वन फिफ्टी जाने से कितना हो जाएगा? हम लोग का आ जाएगा हंड्रेड। तो यहाँ टू फिफ्टी एंड वन फिफ्टी में से बड़ा डिजिट कौन सा है? ऑब्वियसली यहाँ पर जो अगर हम बड़ा डिजिट अगर हम देखेंगे तो ये है माइनस टू फिफ्टी बड़ा डिजिट है, इसका सामने सिंबल कौन सा है? माइनस है, नेगेटिव है, तो ये हंड्रेड क्या हो जाएगा? इसके आगे भी हम सिंबल डालेंगे नेगेटिव का, तो इसका आंसर होगा minus hundred. Got it dear students? अगर कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझे बता सकते हो। And don't forget to subscribe our channel DJ Nath creation. Next number minus three eighty, E number है ये, three eighty plus minus two seventy. तो ये देखो प्लस माइनस क्या हो जाएगा? माइनस, तो थ्री एटी माइनस टू सेवेंटी, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा बच्चों? जस्ट बताया था माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, तो हम कर देंगे add three eight zero plus two seven zero, seven seven fourteen one fifteen three two five one six six fifty. तो ये हमारा आंसर आ गया सिक्स फिफ्टी। बड़ा डिजिट के आगे कौन सा सिंबल था? नेगेटिव। ये दोनों में से बड़ा कौन है? थ्री एटी बड़ा है, तो थ्री एटी के आगे कौन सा सिंबल था? नेगेटिव सिंबल था, that's why हम यहाँ पर पुट करेंगे नेगेटिव सिंबल। तो इसका आंसर हो गया माइनस सिक्स फिफ्टी। इसका आंसर क्या हो गया? Minus six fifty. Next two hundred seventeen, F number है ये, प्लस माइनस हंड्रेड।
सो प्लस माइनस क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। सो ये माइनस टू हंड्रेड सेवनटीन एंड ये वाला जो प्लस माइनस था ये वाला हो जाएगा माइनस हंड्रेड। माइनस माइनस हमें पता है क्या होगा, माइनस माइनस प्लस, तो फिर ये दोनों को हम क्या कर लेंगे ऐड, तो ये हो जाएगा थ्री वन सेवन। तो हंड्रेड एंड टू हंड्रेड सेवनटीन में बड़ा नंबर कौन सा है, that is two hundred seventeen. So two hundred seventeen का आगे कौन सा सिंबल है, नेगेटिव सिंबल है, दैट्स वाई ये वाला क्या हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा। सो इसका आंसर आएगा minus three one seven. I hope you understood dear students. Next number four देखते हैं। तो ये भी वही पैटर्न में है, इजी है। ओके, अगर कहीं पर कुछ भी डाउट लग रहा है तो कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो। नेक्स्ट वन थर्टी सेवन क्या बोला है ए का प्लस थ्री फिफ्टी फोर। तो देखो प्लस माइनस क्या हो जाएगा, माइनस, तो माइनस कर दो, तो ये वाला क्या हो जाएगा minus three fifty four plus one thirty seven. Okay, ये वाला जो था प्लस माइनस हो गया माइनस, तो बड़ा डिजिट को मैं आगे लिख लिया एंड जो पॉजिटिव वाला नंबर था इसे मैं पीछे लिख दिया हूँ। अभी इनका हमें क्या चाहिए, रिजल्ट्स चाहिए। ओके, सो ये दोनों को माइनस कर देंगे, three five four minus one three seven. यहाँ से एक वन लिया फोर्टीन, फोर्टीन से सेवन गया तो सेवन, फोर से थ्री गया तो वन, थ्री से वन गया तो two, that is two one seven. बड़ा डिजिट कौन सा था, ये वाला थ्री हंड्रेड फिफ्टी फोर, उसके आगे कौन सा सिंबल है, नेगेटिव, तो यहाँ पर हम पुट कर देंगे नेगेटिव साइन, तो इसका आंसर आ गया minus two one seven. I hope you got it dear students. अगर कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन पे कमेंट करके मुझे बता सकते हो। नेक्स्ट सी, यहाँ पर minus fifty two and plus fifty two दिया है। माइनस प्लस क्या होगा बोला था, माइनस होगा। So minus plus minus fifty two minus fifty two करने से कितना आ जाएगा, जीरो। एंड जीरो का कोई सिंबल नहीं होता है तो हमें सिंबल पुट नहीं करना है। समझ में आया? Next C minus three one two plus thirty nine plus one ninety two. पहले तो ये दोनों को सॉल्व करना है, माइनस प्लस क्या हो जाएगा, minus. So three one two minus thirty nine, यहाँ से एक वन ले लिया तो हो गया ट्वेल्व, नाइन टेन इलेवन ट्वेल्व थ्री। यहाँ पर है जीरो, यहाँ पर मैं लूँगा वन तो कितना हो गया टेन, टेन से थ्री गया तो सेवन, यहाँ पर two, two hundred seventy three. Two hundred seventy three क्या है, माइनस में है, क्योंकि बड़ा डिजिट किस में था, माइनस में था।
plus one ninety two. तो अभी देखो 273 प्लस 192, तो प्लस माइनस में है फिर से, तो प्लस वाला एंड माइनस वाला, सॉरी माइनस एंड प्लस, तो माइनस प्लस क्या हो जाएगा माइनस। सो फिर से हमें सब्सट्रैक्ट कर देना है 273 माइनस 192, 3 से 2 गया तो 1, 7 से 9 नहीं जाएगा तो हम लिए 1, तो यहाँ पर आ जाएगा 8, यहाँ से 0, that is our 81। तो दोनों के बीच में डिफरेंस कितना 81। बड़ा डिजिट कौन सा था 273, तो इसका आगे कौन सा सिंबल था माइनस, तो ये माइनस एटी वन आएगा इसका answer. I hope you understood dear students. अगर कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हो। Last number minus fifty minus two hundred plus three hundred. तो मैं बताया था माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, तो ये minus two hundred minus fifty, तो ऐड करने से कितना आएगा ना टू फिफ्टी, बट बड़ा डिजिट कौन सा है टू हंड्रेड है, माइनस है आगे, तो ये माइनस टू फिफ्टी हो जाएगा, minus two fifty plus three hundred, तो माइनस प्लस क्या हो जाएगा माइनस, थ्री फिफ्टी से टू फिफ्टी गया तो कितना फिफ्टी। बड़ा डिजिट कौन सा है यहाँ पर, बड़ा नंबर कौन सा है टू फिफ्टी या थ्री हंड्रेड, थ्री हंड्रेड ऑब्वियसली क्या है बड़ा है, तो यहाँ पर हम डाल देंगे प्लस सिंबल, दैट्स वाई इसका जो आंसर होगा ये क्या होगा प्लस फिफ्टी होगा। सो आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट क्लास में हम फिर से नेक्स्ट नंबर हम डिस्कस करेंगे। सो बाय डियर स्टूडेंट्स।